Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, engine oil के ऊपर में ये छठा वीडियो है। शुरू के पांच वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब फ्रेंड्स, बहुत से लोग क्या करते हैं कि जो Used engine oil होता है, जो जला हुआ मोबिल होता है, जो पुराना Engine Oil होता है, लोग उसे अपने घरों में या फिर अपनी दुकानों पे रखते हैं और बहुत सारे ऐसे काम हैं जहां पे वो इन पुराने मोबिल को यूज़ करते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जो Used engine oil होता है वो बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होता है और इसकी वजह से कैंसर तक हो सकता है। तो मैं आपको बताने वाला हूं कि जो Used engine oil होता है वो कैसे हानिकारक होता है और जब हमारी गाड़ी से Engine Oil निकले तो उसका हमें क्या करना चाहिए। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जब हम लोग अपने गाड़ी के Engine Oil को चेंज करते हैं और फ्रेश नया Engine Oil डालते हैं, उसके बाद उस Engine Oil का इंजन और जो ट्रांसमिशन सिस्टम है वहाँ पे लगातार रनिंग होते रहता है और Engine Oil जो हमारे इंजन के इम्पॉर्टेंट मूविंग पार्ट्स वगैरह है उन्हें वो लुब्रिकेट करते रहता है, क्लीन करते रहता है। और इसी प्रोसेस के दौरान बहुत सारे हैजार्डस जो कॉन्टिमिनेंट्स होते हैं, यानी कि जो हानिकारक संदूषण होते हैं, वो सारे ही Engine Oil में मिक्स होते जाते हैं, Engine Oil के साथ घुलते जाते हैं। और इन जो कॉन्टिमिनेंट्स हैं उनमें है lead, cadmium, chromium, arsenic, zinc, magnesium, dioxins, benzene, polycyclic aromatics. तो ये सारे ही जो कॉन्टिमिनेंट्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होते हैं, environment के लिए भी हानिकारक होते हैं और human health के लिए भी हानिकारक होते हैं। और जब हम Engine Oil को ड्रेन करते हैं, अपनी गाड़ी से Engine Oil को, पुराना जो Engine Oil है उसे निकालते हैं, तो ये सारे ही हानिकारक जो संदूषण होते हैं, जो पॉल्यूटेंट्स होते हैं, वो सारे ही उस Engine Oil में मिले हुए होते हैं। अब अगर हम लोग इस जो हैजार्डस जो हमारा पुराना Engine Oil है उसे सही से अगर हम लोग उसका डिस्पोजल नहीं करें, अगर हम लोग उसे खुले मैदान में ऐसे ही उसे बहा दे, नदी में, नाले में, रिवर, तालाब, इन सब में उसे डाल दे, तो क्या होता है कि इससे जो environment है और जो human health है उन दोनों को इफेक्ट पड़ता है। मैं आपको बता दूं कि जो रिसर्चेस हुआ वहाँ पे ये सामने आया है कि जो एक गैलन Used engine oil है वो एक मिलियन गैलन फ्रेश वाटर जो है उसे प्रदूषित कर देता है। और उस वजह से क्या होता है कि जो पानी के अंदर जो मछलियाँ रहती है या बाकी के जो जीव जंतु रहते हैं या जो पानी के अंदर जो पौधे हैं उनको नुकसान होता है। उसके साथ ही अगर इन हम लोग जो हमारा Used engine oil है वो उसे हम लोग वैसे ही हमारा जो मैदान वगैरह है, जो ग्राउंड से वहाँ पे डाल दे, खेतों पे ऐसे ही बहा दे, तो उससे क्या होता है कि जो खेत होते हैं, जो हमारा सॉइल होता है, जो मिट्टी होता है, उसका जो उपजाऊ का क्षमता होता है वो कम हो जाता है, तो उनमें अगर हम लोग फसलों को लगाएंगे तो वो सही से ग्रो नहीं कर पाते हैं। और हम लोग अब आते हैं human health के ऊपर में। तो मैं आपको बता दूं कि जो हमारा Engine Oil होता है, जो Used engine oil होता है, उसमें एक कॉन्टेमिनेंट्स होता है जिसका नाम है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स, और इसके वजह से क्या होता है, skin cancer हो सकता है। जी हाँ, अगर जो पुराना मोबिल है वो लगातार ह्यूमन के साथ कांटेक्ट में रहे, हमारे हैंड्स में या बाकी किसी भी त्वचा में लगातार कांटेक्ट में रहे, तो उस वजह से skin cancer होते हुए देखा गया है। skin का एलर्जी भी हो सकता है। इसके अलावा जो बाकी का अगर आँख वगैरह कांटेक्ट में आए तो आँखों को एलर्जी हो सकता है, आँखों का प्रॉब्लम हो सकता है। इसके अलावा अगर कभी इन Engine Oil को नदियों वगैरह में बहा दिया जाए, रिवर में, तालाब में डाला जाए, और अगर वो सप्लाई के थ्रू हमारे घर तक आए, अगर हम लोग उनसे कंज्यूम करें, उन्हें हम लोग पिए उस तरह के पानी को, तो मैं आपको बताऊं कि ब्लड का, खून में प्रॉब्लम हो सकता है, वहाँ पे एनीमिया जैसी बीमारी हो सकती है। इसके साथ ही जो नर्वस सिस्टम है हमारे, जो Human health का, ह्यूमन बॉडी का, उसमें प्रॉब्लम हो सकता है। हेडेक का प्रॉब्लम आएगा अगर आप उस लगातार कॉन्टैक्ट में रहे पुराने मोबिल के साथ, तो उस तरह का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होता है, जो कि environment में भी और Human health में भी ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है, ये जो Used engine oil होता है। अब बहुत से लोग ये कहेंगे कि भाई बहुत समय से हम तो सर्विस सेंटर में काम कर रहे हैं, Used engine oil को लगातार टच कर रहे हैं, तो प्रॉब्लम होता ही नहीं है। मैं आपको बताऊं कि प्रॉब्लम होता है। अब ऐसा तो नहीं है कि भाई सौ में से सौ लोगों को होगा, बहुत सारी जगह पे देखा गया है कि जो हैजार्डस जो हमारा Used engine oil है वो कितना ज़्यादा हानिकारक होता है। और skin cancer मैंने आपको बताया होता है, skin में खुजली वगैरह का प्रॉब्लम होता है, ये सब प्रॉब्लम देखा गया है। और जो हमारा वाटर है उसमें तो बहुत ज़्यादा ये इम्पैक्ट देता है। अब सवाल ये है कि फिर करना क्या चाहिए, ये जो हमारा Used engine oil है, जो पुराना जला हुआ मोबिल है, उसका करना क्या चाहिए। तो मैं आपको बताऊं कि जो वेस्ट मैनेजमेंट डिपार्टमेंट होता है हर एक देश का, ठीक है, तो वो क्या करता है कि हर एक शहर में, हर एक गांव में आपको जो Used engine oil है उनके बायर्स मिल जाएंगे। सिंपली गूगल में भी सर्च कर सकते हो used engine oil buyers nearest me, और आपको बहुत सारे जो हमारे Used engine oil खरीदने वाले मिल जाएंगे। वो आपको फ्री में नहीं, उनका पैसा भी मिलता है पंद्रह से लेकर पच्चीस रुपये प्रति लीटर के हिसाब से। वो अलग-अलग शहरों में अलग-अलग रेट होता है, लेकिन पंद्रह से पच्चीस के बीच में ही होता है। तो उस हिसाब से आपको वो खरीदेंगे। अब जितने भी ऑथराइज सर्विस सेंटर वाले होते हैं वो उन्हीं बायर्स को देते हैं। और जब आप बल्क में बेचते हो, जैसे दो सौ दस लीटर, पाँच सौ लीटर, हज़ार लीटर बेचते हो, तो आपको प्रॉपर सर्टिफिकेट भी मिलता है। जो खरीदेंगे वो आपको सर्टिफिकेट देंगे कि हाँ हमने इनसे इतना Engine Oil खरीदा है। बहुत सारे लोकल गैरेज वाले भी बेचते हैं। तो मैं आपको बताऊं कि अगर आपके पास भी Engine Oil है तो आप या तो सर्विस सेंटर से कांटेक्ट कर लो या डायरेक्ट जो बायर्स है उनसे भी कांटेक्ट कर लो। और वो लोग क्या करते हैं, वो फर्दर उन जो Engine Oil है उन्हें रिफाइनरी में पहुंचाते हैं और फिर उनका रिफाइनरी होता है, उन्हें रिसाइकल किया जाता है और वापस से उसे यूजेबल बनाया जाता है।
तो ये जो है Engine Oil है, इनका बहुत हद तक अच्छे से ध्यान रखना ज़रूरी होता है जो पुराने Engine Oil होते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि इतने ज़्यादा ऑलरेडी हमारी गाड़ी की वजह से पॉल्यूशन तो होता ही है, जो स्मोक निकलता है उसमें बहुत सारे हैजार्डस गैसेस तो होते ही है, carbon dioxide, carbon monoxide, hydrocarbon, sulphur dioxide, बहुत सारे हैजार्डस गैसेस होती है। अब कम से कम हम ये कोशिश कर सकते हैं कि Engine Oil का हम सही से ख्याल रखें, उसे सही से डिस्पोज करें, उसका सही से रिसाइकल हो पाए। तो मैं आपको ये अपनी तरफ से सजेशन दूंगा कि आप कम से कम जो पुराना Engine Oil है उसे अपने घरों पे नहीं रखें, उस पर अपने दुकानों पे नहीं रखें, उसे ज़्यादा यूज़ नहीं करें। और अगर रख भी रहे हैं तो कम से कम उसे अच्छी तरह से जो बॉटल होता है Engine Oil वाला उसमें सील टाइट करके पैक करके रखें। और मैं तो अपनी तरफ से राय दूंगा कि आप उसे नहीं रखें, नहीं यूज़ करें, उसे रिसाइकल हो जाने दें। वैसे फ्रेंड्स, अगर आप ये जानना चाहते हो कि गाड़ी के Engine Oil को कब चेंज करना चाहिए, Engine Oil का जो ग्रेड होता है जैसे ten W thirty, twenty W fifty, ten W forty, इन ग्रेड्स का क्या मतलब होता है। इसके अलावा जो Engine Oil को हम लोग लगातार यूज़ करते रहते हैं तो Engine Oil का रंग चेंज हो जाता है, तो इन रंग से हमें क्या मालूम चलता है। इसके अलावा कितने CC के engine में कौन सा Engine Oil डालना चाहिए। और अगर आप ये जानना चाहते हो कि अगर आप गलती से अपनी गाड़ी में ज़्यादा Engine Oil डाल दे तो उससे क्या नुकसान होगा, तो इन सारे के ऊपर में मैंने वीडियोस ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उन वीडियोस को ज़रूर से देखें। और अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.